एपिसोड के शुरुआत में हम देखते हैं कि बायलंग जिनसू को आज रात उसी के घर रुकने के लिए कहता है। जिनसू मान जाता है और दोनों लोग साथ में डिनर करते हैं। जिनसू बायलंग की कुकिंग की तारीफ़ करता है। बायलंग उसे बताता है कि पहले वो अपनी दीदी को हेल्दी खाना खिलाने के लिए कुकिंग किया करता था। अपनी पढ़ाई पूरी करने के बाद उसकी दीदी ने ही उसे रेस्टोरेंट खोलने का आइडिया दिया। उसे ये आइडिया काफ़ी अच्छा लगा। साथ ही साथ इस वजह से उसे साथ में खाने के लिए लोगों की कंपनी भी मिल गई। इससे जिंसू को पता चलता है कि इसी वजह से बायलंग के सोने का पैटर्न बदल गया है, जिस वजह से रात में उसकी नींद पूरी नहीं हो पाती है और वो नींद की दवाई भी लिया करता है, जिस पर बायलंग उसे बताता है कि वो हमेशा नहीं बल्कि कभी-कभी नींद की दवाई लिया करता है जब उसे सोने में प्रॉब्लम होती है। और अब तो वो जब भी काम से घर आता है तो उसे बेड पर जाते ही नींद आ जाती है। उसके बाद बायलंग उसके लिए खाने के लिए कुछ और भी लेने जाने वाला होता है कि जिनसू मना कर देता है, इसलिए बायलंग दोनों के लिए सिर्फ पानी लेकर आता है। जिनसू बायलंग से पूछता है कि उसे कब से सोने में प्रॉब्लम हो रही है। जिनसू अनुमान लगाता है कि बायलंग जब भी नशे में नहीं होता है तभी उसे सोने में प्रॉब्लम होती है, जिस पर बायलंग कहता है कि उसे क्या लगता है रेस्टोरेंट के सारे मालिक अल्कोहल होते हैं, वो तभी पीता है जब माहौल अच्छा होता है और खुद को रिलैक्स करना चाहता है। जिनसू को अभी भी खुद की चिंता करते देख बायलंग उसे कुछ जोक्स सुनाते हैं। शुरुआत में तो जिनसू को उसके जोक्स समझ में नहीं आते, पर बाद में वो उसके जोक्स को एंजॉय करने लगता है और उस पर हंसने भी लगता है। जिनसू को पहली बार हंसते देख बायलंग उसकी स्माइल की तारीफ करता है। इस बार बायलंग जिनसू को जोक सुनाने के लिए कहता है और ये भी कि उसके जोक्स के मेन कैरेक्टर मिंग ही होना चाहिए। जिनसू को कोई भी जोक नहीं आता है, इसलिए वो बाथरूम में जाकर गूगल से कुछ जोक्स निकालकर पहले उसे याद करता है, पर जब तक कि वो बाहर आता तब तक बायलंग सो चुका होता है। जिनसू उसे जगाकर कमरे में सोने के लिए कहता है, पर बायलंग सोने से मना कर देता है और उसे जोक सुनाने की जिद करता है। जिनसू से जोक सुनाने लगता है। बायलंग बहुत कोशिश करता है अपनी आंखें खुली रखने की, पर आखिरकार जिनसू के जोक पूरा करने से पहले उसे नींद आ जाती है। ये देखकर जिनसू उसके लिए ब्लैंकेट लाता है और उसे अच्छे से कवर करता है और सोचता है कि बायलंग के पैनिक होने की वजह क्या है और क्या उसे सच में नींद ना आने की बीमारी है। तभी बायलंग नींद में ही जिनसू का हाथ पकड़ लेते हैं और नींद में बार बार सॉरी बोलकर रोने लगता है। बायलंग को इस कंडीशन में देखकर जिनसू को बहुत बुरा लगता है और वो उसके कंधे पर हाथ रखकर उसे आराम देता है। अगली सुबह जब बायलंग की नींद खुलती है तो वो घर पर अकेला होता है और अपने आसपास कई सारे खिलौने देखता है। दरअसल जाने से पहले जिनसू बायलंग के चारों तरफ खिलौने रख देता है ताकि बाइलंग को सोने में कोई दिक्कत ना हो। अपने घर की सारी लाइट्स ऑफ देखकर बाइलंग स्माइल करता है क्योंकि वो समझ जाता है कि ये सब जिनसू ने ही किया है। दूसरी तरफ हम मार्केट में एलेक्स और हे को देखते हैं। हे फोन पर किसी से बहुत गुस्से में बात कर रहा होता है। फोन कट जाने पर वो गुस्से में फोन को पटक देता है। एलेक्स उसका फोन उठाता और कहता है कि वो अपना गुस्सा फोन पर क्यों निकाल रहा है जबकि उसके फोन ने कुछ भी नहीं किया है। हे कुछ भी नहीं कहता है क्योंकि उसे लगता है कि एलेक्स उसकी बातों को नहीं समझेगा। एलेक्स हे को समझाता है कि उसे लोगों को उसी तरह ट्रीट करना चाहिए जैसा वो खुद को ट्रीट होना चाहता है। हे एलेक्स से अपनी फ़ोन लेने की कोशिश करता है पर एलेक्स उसे तब तक फ़ोन नहीं देता जब तक हे उसे थैंक यू नहीं बोल देता है। फिर हे एलेक्स को थैंक यू बोलता है उसके लिए कपड़े भी लेने के लिए। दूसरी तरफ बायलंग जिंसू को लंच देने के लिए क्लिनिक आया होता है। बायलंग को वहाँ के स्टाफ से पता चलता है कि जिंसू की तबीयत खराब है, फिर भी आराम करने के बजाय वो काम कर रहा है और किसी की बात भी नहीं सुन रहा। बायलंग दौड़कर जिंसू के पास जाता है। जिंसू का फोरहेड चेक करने पर उसे पता चलता है कि जिंसू का पूरा शरीर बुखार से तप रहा है। बायलंग उसे जबरदस्ती डॉक्टर के पास ले जाता है। जिंसू उससे कहते रहता है कि वो ठीक है, उसे डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत नहीं है, पर बायलंग उसकी कोई भी बात नहीं सुनता और क्लिनिक बाकी के भरोसे छोड़कर जिंसू को डॉक्टर के पास ले जाता। साथ ही साथ वो एलेक्स को इस बारे में इन्फॉर्म भी कर देता है कि आज वो रेस्टोरेंट नहीं आ पाएगा। एलेक्स अपने स्टाफ को बायलंग की रेस्टोरेंट नहीं आने वाली बात बताता है और सभी को अच्छे से काम करने के लिए कहता है। तभी हे की माँ हे को अपने साथ घर ले जाने के लिए आती है क्योंकि वो नहीं चाहती कि उनका बेटा ऐसी जगह पर काम करे और सोसाइटी में उनकी बदनामी हो। पर हे उनके साथ जाने से मना कर देता है और उन्हें वापस घर जाने के लिए कहकर वहाँ से चला जाता है। हे की माँ हे के पीछे पीछे जाने वाली होती कि एलेक्स उसे रोक देता है और हे के बारे में बात करने के लिए साइड में ले जाता है। उनके बीच क्या बातें होती है ये तो हमें पता नहीं चलता, पर हे की माँ एलेक्स को की बातों से बहुत खुश होती है और हे को एलेक्स के सहारे छोड़कर वहाँ से चली जाती है। हे छुपकर उनकी बातें सुनने की कोशिश करता। हे को बहुत ताजुब होता है कि उसकी माँ उसे यहाँ रहने दे रही है। एलेक्स हे से उसकी माँ की तारीफ करता, अपनी माँ की तारीफ सुनकर हे को शक होता है कि कहीं एलेक्स उसकी माँ के कहने पर उस पर नज़र तो नहीं रख रहा, जिस पर एलेक्स उसे डांटता है और कम मूवी देखने के लिए कहता है। फिर एलेक्स ये कंफर्म करता है कि हे की माँ सच में उसे यहाँ रुकने दे रही है। उसकी माँ को मनाने के लिए है एलेक्स को थैंक यू बोलता है। एलेक्स हे से थैंक यू नहीं सुनना चाहता, बल्कि वो ये चाहता है कि वो अच्छे से काम करे। हे काम करने जाने वाला होता है कि एलेक्स हे के कपड़े नोटिस करता है और वो हे को रोक कर उसके स्लीव्स को ठीक करता है।
उसके बाद दोनों काम पर लग जाते। दूसरी तरफ डॉक्टर से चेकअप कराने के बाद बायलंग जिनसू को उसके घर लाता है। जिनसू की तबीयत सच में बहुत ख़राब होती है, वो ठीक से चल भी नहीं पा रहा होता। बायलंग उसे कमरे में लाकर अच्छे से लेटाता है और आराम करने के लिए बोलकर उसके लिए कुछ खाने के लिए बनाने चला जाता है। बायलंग उसके लिए हेल्दी खाना बनाकर उसके कमरे में लाता है और जिनसू को जगाता है। जिनसू सोया हुआ होता है इसलिए वो खाने से इनकार कर देता है। बायलंग उसे ज़बरदस्ती उठाकर बेड पर बैठाता है ताकि वो खाकर अपनी दवाई ले ले। उसके बाद वो बच्चों की तरह जिनसू को मनाता है और अपने हाथों से खिलाता है। जिनसू मुंह खोले हुए बहुत क्यूट लग रहा होता है, इसलिए बायलंग उसी हालत में उसकी फ़ोटो ले लेता है। तबीयत खराब होने की वजह से जिनसू को इस बात की खबर तक नहीं होती। दूसरी ओर एलेक्स हे को स्टोरेज रूम में ले जाता ताकि वो हे के सोने के लिए कुछ सामान निकाल सके। तभी अचानक वहाँ की लाइट्स चली जाती है। एलेक्स हे को बताता है कि यहाँ की वायरिंग पुरानी हो गई है, इसलिए अक्सर लाइट चली जाया करती है। एलेक्स अपने फ़ोन के फ्लैश लाइट से बोर्ड को चेक करता है। हे भी उसे अपने फ़ोन से लाइट दिखाने की कोशिश करता ही है कि अंधेरे में किसी चीज़ से टकराने की वजह से ही एलेक्स के ऊपर गिर जाता है। दोनों एक दूसरे को देखने लगते हैं। तभी लाइट वापस आती और वो लोग एक दूसरे को खुद से दूर करते हैं। है एलेक्स के हाथ पर चोट देखता है जो उसे बचाने की वजह से लग गई थी। है एलेक्स के चोट पर दवाई लगाने के लिए उसे बाहर लाता है। एलेक्स मना करता है क्योंकि ये उतनी बड़ी चोट नहीं होती है, पर फिर भी है उसकी मरहम पट्टी करने की जिद करता है। हे दवाई लगाने के लिए बैठ तो जाता है, पर उसे इस बारे में कोई भी नॉलेज नहीं होती है। एलेक्स उसे बताता है कि उसे सबसे पहले क्या करना चाहिए। अचानक हे एलेक्स से उस दिन उसे किस करने के लिए माफ़ी मांगता है। एलेक्स कहता है कि उसे उस किस के बारे में ज़्यादा सोचना नहीं चाहिए क्योंकि वो किस रियल नहीं थी। एक किस रियल तभी कहलाती है जब उसमें इमोशंस मिले होते हैं। हे को एलेक्स की बातें समझ में नहीं आती है, जिस पर एलेक्स कहता है कि किसी दिन उसे उसकी बात ज़रूर समझ में आएगी। बातों बातों में एलेक्स को ये भी पता चलता है कि वो हे की पहली किस थी। इधर बायलंग जिनसू के किचन की सफाई कर रहा होता है, तभी जिनसू बाथरूम जाने के लिए आता है। जिनसू की हालत अभी भी सही नहीं होती है, इसलिए बाथरूम तक ले जाने में बायलंग उसकी मदद करता है। फिर वो उसे कमरे में लाकर उसके चेहरे को पोंछता है, फिर उसके कपड़े बदलने में मदद करता है। उसके बाद बायलंग उसे मेडिसिन खिलाता है। फाइनली बायलंग का सारा काम खत्म होता है। वो जिनसू को आराम करने के लिए बोलकर घर जाने लगता है कि जिनसू उसका हाथ पकड़कर उसे अपने बगल में लेटा देता है और सोने के लिए कहता है, क्योंकि उसका ख्याल रखते रखते बायलंग को भी आराम करने का मौका नहीं मिल पाया। जिनसू के इतने करीब आकर बायलंग की धड़कनें तेज हो जाती। उसे समझ में नहीं आता कि जिनसू ये सब जानबूझकर कर रहा है या फिर वो दवाई के नशे में, पर वो इस बारे में ज़्यादा सोचता नहीं और जिनसू के बगल में ही सो जाता।
अगली सुबह जब जिनसू की नींद खुलती है तो वो अपने बगल में बाइलंग को सोते देख काफ़ी सरप्राइज होता है। उसे वो सारी चीज़ें याद आने लगती है कि कैसे कल बाइलंग ने उसका ख्याल रखा। जिनसू धीरे धीरे बाइलंग के करीब जाता है और उसे किस करने ही वाला होता है कि तभी बाइलंग अपनी आंखें खोल देता है और Episode-4 यहीं पर ख़त्म होता है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई होगी तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा और मेरे वीडियो को शेयर भी कर सकते हैं। तब तक मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, गुड नाइट।